हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Exam Tricky में। मैं सुमन आपसे बात करूंगा दिव्यांगता प्रमाण पत्र किस प्रकार से ऑनलाइन करेंगे, सारा डेमो मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। साथ ही साथ जो महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स हैं वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस कौन कौन से महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स आपके बनवाने में लगेंगे। साथ ही साथ देख लीजिए, जो यह unique disability certificate UDID होता है, यह केंद्र सरकार द्वारा दिव्यांगजनों को सरकारी योजनाओं का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाने में व सक्षम बनाने के लिए एक डाटाबेस तैयार किया जाता है। इसमें क्या होता है, जब डाटाबेस सरकार के पास सारा हो जाएगा तो इसके तहत दिव्यांगजनों को एक अलग-अलग पहचान देने के लिए एक यूनिक आईडी नंबर, जब Unique Disability Certificate बन जाएगा तो एक उसमें यूनिक आईडी नंबर आपको प्राप्त हो जाएगा, जिससे जो भी प्रयोग होगा, मान लीजिए जो भी सुविधाएं होंगी, चाहे वो पेंशन की सुविधा हो और चाहे वह शिक्षा के क्षेत्र में सुविधा हो, रेलवे की सुविधा की आरक्षण की सुविधा हो, इस प्रकार से आपको जितनी भी सुविधाएं हैं जो सरकार के द्वारा होंगी वो आपको दिए जाएंगी। दोस्तों, आरपीडब्ल्यूडी के अंतर्गत जो 21 दिव्यांगताएं थीं, ये सुनने में अक्षम जो थे या बोलने में असमर्थ थे, मानसिक मंदी थे, बहुविकलांगता, कुष्ठ रोग, ऐसे ही ऐसी एसिड अटैक वाले जो लोग थे, इनके लिए जो दिव्यांगता सर्टिफिकेट, जो Unique Disability Certificate बनाया जाता है, तो उसमें आपको कौन-कौन से कागज़ों की आवश्यकता होगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे। तो सबसे पहले जो आपका डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए वह होना चाहिए स्वास्थ्य विभाग के सीएमओ, सीएमओ द्वारा जो प्रमाण पत्र बनवाया जाता है, जो दिव्यांगता प्रमाण पत्र बनता है, सबसे पहला डॉक्यूमेंट्स वो आपके पास होना चाहिए। और साथ ही साथ दूसरा डॉक्यूमेंट्स आपके पास क्या होना चाहिए कि आपने कहाँ तक शिक्षा ग्रहण की है उसका प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। तीसरा डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए निवास, आप कहाँ के रहने वाले, कौन सा कहाँ का आपका निवास है। साथ ही साथ जाति, आय और एक आपकी पहचान आईडी, चाहे वो आपकी वोटर आईडी हो, चाहे आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो, चाहे सबसे ज़्यादा तो इस समय आधार कार्ड चल रहा है और पैन कार्ड। दोस्तों, आधार कार्ड पैन कार्ड सबकी सभी के पास है, तो आप लोग आधार कार्ड और पैन कार्ड लगाने की कोशिश कीजिएगा। और दो पासपोर्ट साइज कलर फोटो, इतना आपके पास डॉक्यूमेंट्स में होना चाहिए। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि जितने भी दिव्यांगता प्रमाण पत्र बनवाने के लिए जितने भी हमारे दिव्यांगजन हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं मिल सकें और वो अपना दिव्यांगता सर्टिफिकेट बनवा सकें, Unique Disability Certificate वो बनवा सकें। तो वीडियो हम शुरू तो दोस्तों, हम सबसे पहले गूगल पे जाएंगे और गूगल पे जाने के बाद में हम यहाँ पर सर्च करेंगे W W W dot Swavlamban dot G O V dot in. जैसे हम इसको सर्च करेंगे, देख लीजिए आपके सामने खुल के आ जाएगा unique disability I D department of empowerment of person. जैसे यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, देख लीजिए ये पेज आपका खुल के आएगा, Unique Disability ID। अब हम देखिए पेज सारा खुल के आ रहा है।
कॉन्टैक्ट अस और ये सब अबाउट। यहाँ पर हम जैसे ही आएंगे unique UDID card registered now, यहाँ पर हम जैसे ही रजिस्टर करेंगे वैसे ही दूसरा पेज खुल के आएगा और इस पेज में आपके लिए सबसे पहले जो आपका होगा, मैं आपको बता दूं कि हिंदी में भी आप भरना होगा और इंग्लिश में भी आपको डिटेल्स सारी भरनी होंगी। इसमें चार स्टेप हैं। सबसे पहला स्टेप है वो है पर्सनल डिटेल्स, दूसरा डिसेबिलिटी डिटेल्स और ती-, तीसरा है एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स, चौथा है आइडेंटिटी डिटेल्स। चार स्टेप आपको यहाँ पे भरने होंगे। तो सबसे पहला जो आपका फॉर्म में होगा वो अप्लीकेट फर्स्ट नेम। दोस्तों जिसका फॉर्म भरना होगा उसका पहला नाम, जैसे अगर मान लीजिए राहुल कुमार है तो राहुल कुमार मीन्स राहुल यहाँ पे भर देंगे। और उसके बाद में जो आपका मिडिल नेम होगा राहुल कुमार यादव है तो मान लीजिए कुमार यहाँ पे आ जाएगा और सरनेम जो होगा वह यादव आएगा। इसी प्रकार से आवेदक का पहला नाम हिंदी में, फिर मध्य नाम हिंदी में और उपनाम जो है वो भी हिंदी में भरना होगा। पिताजी का जो भी नाम है वो इंग्लिश में आपको भरना होगा। और दोस्तों आप लोग कोशिश करिएगा कि कैपिटल लेटर में ही नाम भरें। साथ ही साथ मदर नेम भी आपका हिंदी में, डेट ऑफ बर्थ जो भी आपकी है वो भी हिंदी में ही आपको भरनी होगी। उसके बाद में मंथ, ईयर और आवेदक के पिता का नाम वो भी हिंदी में भरना है। फिर माता का नाम, एज, एज क्या है आवेदक की वो, साथ ही साथ जेंडर मेल है या फीमेल है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है और ईमेल आईडी जो भी आपकी है, मोबाइल नंबर वही डालिएगा जो आप ज़्यादातर यूज़ करते हो, क्योंकि जितनी भी शायद ओटीपी या कुछ भी आपकी सुविधा हो तो वहाँ पर आपको आ सके। और ईमेल आईडी भी वही डालिएगा जो आप यूज़ कर रहे हों। अब मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन, जो भी आपका कट मार्क होता है, जैसे किसी किसी के हाथ में कुछ कट होता है या पहले की जो भी जिसको लोग बोलते हैं जन्म दाग, इसी प्रकार से मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन के लिए जो भी आपका मार्क है वो। और कैटेगरी देख लीजिए, कैटेगरी में ओबीसी, एससी, एसटी जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप भर लीजिएगा। और उसके बाद में ब्लड ग्रुप भी जो भी आपका है, बी पॉजिटिव है, ए पॉजिटिव है, ओ पॉजिटिव है, ओ, ओ निगेटिव, जो भी आपका ब्लड ग्रुप है वो आप भर लीजिएगा। साथ ही साथ जो भी मटेरियल स्टेटस है तो वो आप यहाँ पे मैरिड हैं, आप अनमेरिड हैं तो वो आप भर सकते हैं, विडो हैं तो आप भी भर सकते हैं। और साथ ही साथ देख लीजिए R P W D act जो भी आपकी डिसेबिलिटी है वो यहाँ पर आपकी भरी जाएगी। प्लीज़ सेलेक्ट जो भी आपकी डिसेबिलिटी है वो आप, आपकी यहाँ पे भरी जाएगी। नेम ऑफ गार्जियन, जो भी आपके गार्जियन है उनका नाम होगा यहाँ पर, और कॉन्टैक्ट नंबर गार्जियन, दोस्तों यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर होगा। साथ साथ आप लोग फ़ोटो पहले से ही यहाँ पे देख लीजिए, फ़ोटो और सिग्नेचर तीस, तीन से तीस के बी तक अलाउ है, तो आप लोग पहले से ही फ़ोटो सिग्नेचर तीस से तीन के बी तक बना के रख लीजिएगा। फ़ोटो है आपकी पंद्रह से तीस के बी और सिग्नेचर आपके हैं तीन से तीस के बी तक, तो वहाँ पर आप बना के पहले से ही रख लीजिएगा। इसके बाद में आपका एड्रेस फर्स्ट लाइन में, दूसरे लाइन में फिर से एड्रेस और फिर से तीसरी पंक्तियाँ, इसी प्रकार से हिंदी में भी आपको भरना होगा। और साथ ही साथ स्टेट, डिस्ट्रिक्ट जो भी आपकी डिस्ट्रिक्ट है, सिटी, तहसील जो भी आपकी है, उसके बाद में विलेज, फिर जो भी आपका पिन कोड है, जैसे कहीं कहीं का लखनऊ का बाईस बाईस साठ बीस या जो भी इस प्रकार से जो भी आपका पिन कोड है वो आप पिन कोड अपना भर लीजिएगा। उसके बाद में एड्रेस का प्रूफ जो भी है वो वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। और उसके बाद में एड्रेस का जो प्रूफ हो उसको एड्रेस को
तो यहाँ से देखिए सेकंड स्टेप आपका, जैसे आप फर्स्ट स्टेप पूरा कर लेंगे उसके बाद में आपका सेकंड स्टेप आएगा। तो यहाँ पर आपको डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट यस या नो करना होगा। उसके बाद में आपकी जो डिसेबिलिटी है वो आपको करनी होगी। फिर आपका जो डिसेबिलिटी एरिया है, देख लीजिए यहाँ पर एरिया, जब आप ब्लाइंडनेस वहाँ पर क्लिक करेंगे तो कौन सी आँखें आपकी, दोनों आँखें ब्लाइंड है या एक है या दो, इस प्रकार से बोथ आइज़ यहाँ पे लगा दिए। अब हम आप जहाँ पे जैसे आपने पहले कभी जो जो इलाज करा रखा है वहाँ पर आ, किस प्रकार से आपका था तो वहाँ पे आपको डिसेबिलिटी लगानी होगी। अब इसके बाद में प्रिजनर कार्ड जो आपका बना था वो लगाना होगा। अब इसके बाद में हम अगर देखते हैं तो disability due to please select, तो इसमें हम सेलेक्ट कर लेंगे डिसीज़ थी या एक्सीडेंट हुआ था तो हम यहाँ पर डिसीज़ सेलेक्ट कर लेंगे क्योंकि डिसीज़ था, बीमारी थी। अब हम यहाँ पर हॉस्पिटलाइजेशन जहाँ पर आपने इलाज करवाया था तो ये भी सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद में जैसे ही इसको हम देखते हैं, इसके बाद में जो हाँ इसको हम सेलेक्ट करने के बाद में जो भी हम अब हम इस यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे वैसे ही देखिए यहाँ पर जो ये दूसरा वाला कॉलम है ये फर्स्ट वाले कॉलम के तरीके से हो जाएगा। देख लीजिए हो गया। अब देख लीजिए थर्ड स्टेप पर आ गए हम। अब इसमें हम जो भी आपकी एम्प्लॉयमेंट डिटेल है वो फिक्स फिल करेंगे, आप एम्प्लॉयमेंट हैं या नहीं हैं तो वो उसके बाद में जो भी आपकी एम्प्लॉयमेंट से जो जब से आप एम्प्लॉयमेंट नहीं है तब से आप यहाँ पे यहाँ पे मान लीजिए 2009 डाले दे रहा हूँ, 2009। इसके बाद में आपके पास कौन सा कार्ड है, बीपीएल है या एपीएल है। देख लीजिए यहाँ पे बीपीएल एपीएल जो भी आपके पास कार्ड है वो आप सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, ठीक। अगर नहीं है तो एनए आप सेलेक्ट कर लीजिए, एनए मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब आपकी पर्सनल इनकम कितनी है, बिलो वन लगभग, हाँ। इसके बाद में ये जो भी आपकी इनकम है एनुअल वो आप यहाँ से आप क्लिक करेंगे। इतना क्लिक करने के बाद में अब आप यहाँ पे जाकर के फिर से नेक्स्ट करेंगे। अब जो तीसरा कॉलम भी दूसरे वाले कॉलम के तरीके से हो गया। अब एक कॉलम आपका जो बचा है, अब यहाँ पे देखिएगा आइडेंटिटी प्रूफ आपका मैंने आपको पहले बताया आधार कार्ड सबसे अच्छा है, आप वहाँ पे लगा लीजिए। साथ ही साथ और भी आपके देख लीजिए इसमें दिए इनकम टैक्स और जितनी भी आपकी चीज़ें वो आप लगा सकते हैं। और आधार कार्ड नंबर जो है वो आप, आपको यहाँ पे फिल करना होगा। इसके बाद में आधार कार्ड की जो फ़ोटो होगी वो आपको चूज़ इसमें करके आधार कार्ड की फ़ोटो इसमें डालनी होगी।
आधार कार्ड नंबर। अब इसके बाद में जो आपकी आधार कार्ड, जहाँ पे आप आधार कार्ड नंबर अपना फिल कर लेंगे, I agree करने करने के बाद में, हाँ आई I agree इसको करने के बाद में जैसे आप इसको I agree कर देंगे वैसे ही ये देख लीजिए आएगा आपका चूज स्टेटस रजिस्टर नाउ, यहाँ पर आप रजिस्टर कर देंगे। ठीक, अब कैप्चा इसके बाद में जो आपका ये है ये भी आपको बाद में भरना होगा। अब इसके बाद में any one state UDI जो आपकी आईडी नंबर होगा वो भरना होगा। कैप्चा कोड आप यहाँ से सुन भी सकते हैं, कैप्चा कोड जो भी आपका कैप्चा है आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके अलावा अगर आपको कैप्चा नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ से आप कैप्चा अपना सुन सकते हैं कि कौन सा, और अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो उसके बाद में यहाँ से आप रिफ्रेश कर लीजिए। जैसे ही आप रिफ्रेश करेंगे, अभी देखिएगा मैंने रिफ्रेश कर दिया, देखिएगा दूसरा कैप्चा यहाँ पर आ जाएगा। जैसे मैं रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे देखिए दूसरा कैप्चा आ गया। तो ये आप इस प्रकार से आप कर सकते हैं। और इसको करने के बाद में जैसे ही आप करेंगे तो यहाँ पर I have read agree to the terms and condition, आपने सारी कंडीशन और टर्म्स पढ़ लिए हैं, तो आप इसमें यहाँ पे जैसे ही टिक करेंगे वैसे ही यहाँ पर आपको प्रोसीड करने का जो है वो निशान उसके बाद में आ जाएगा और आप इसको प्रोसीड कर दीजिएगा। उसके बाद में आपको नंबर मिलेगा, उस नंबर को आप अपने पास रख लीजिएगा, या इसकी आपकी जो भी जितना भी आधार होगा, जितना भी आपने फॉर्म फिल किया है इसका आप फोटोकॉपी निकलवा के रख लीजिएगा। जो भी वो आपका नंबर होगा वो आपको काम देगा और आपका बन बन जाएगा, जो आपके दिव्यांगता सर्टिफिकेट है ये बन जाएगा। तो अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और उन व्यक्तियों के पास ज़रूर भेज दीजिएगा जो ये सर्टिफिकेट बनवाना चाहते हैं।